Hello students, welcome back to Mandeep Education Academy YouTube channel. तो बच्चों, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं class twelfth physics chapter 3 current electricity की ncert की एक्सरसाइज। सारे क्वेश्चंस यहाँ पर मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ और साथ में आपको pdf भी दूंगा। ये जो मैं यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ पूरी स्लाइड्स का आपको pdf मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, तो आप डाउनलोड कर लेना। तो शुरू करते हैं बच्चों, पहला क्वेश्चन। अब ये स्ट्रिक्टली 2022-23 के syllabus के अकॉर्डिंग एक्सरसाइज कराई जा रही है, तो मैंने वो क्वेश्चंस छोड़ दिए हैं जो इस साल आपके syllabus में नहीं है। तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। और ncert की एक्सरसाइज करने का आपको फायदा तभी होगा अगर आप सारा चैप्टर कर चुके हैं, वरना इसके अंदर कुछ फॉर्मूले यूज होंगे जो फिर आपको समझ नहीं आएंगे कि वो फॉर्मूले आए कहां से। तो इसलिए पहले चैप्टर अपना अच्छे से प्रिपेयर कर लो, फिर इसको देखो, और अगर कर चुके हो तो आ जाओ। पहले आपने पॉज करके उस क्वेश्चन को खुद सॉल्व करना है, खुद ट्राई करना है, नहीं होता तो प्ले करके आप सॉल्यूशन देख सकते हो। सबसे बढ़िया तरीका यही है इसको करने का। सो, पहला question, the storage battery of a car has an EMF of 12 volt. Car की बैटरी है जिसका ईएमएफ यहां पे दिया हुआ है, कितना है, 12 volt. If the internal resistance of the battery is 0.4 ohm, internal resistance of the battery is 0.4 ohm. हर एक क्वेश्चन का न्यूमेरिकल्स का आंसर मैं लिख लाया हूं ताकि अगर किसी की बड़ी कैलकुलेशन हो तो कैलकुलेशन में अपना टाइम वेस्ट ना हो। R equal to 0.4 ohm. What is the maximum current that can be drawn from the battery? Internal resistance वाले टॉपिक में मैंने आपको I max का फॉर्मूला बताया था ग्राफ्स के अंदर, और I max का फॉर्मूला होता है E by R। ठीक है, जिनको नहीं पता है वो सुन लो साथ के साथ। किसी भी <coughs> किसी भी बैटरी से जो मैक्सिमम करंट ड्रॉ किया जा सकता है that is the EMF, that is equal to the EMF of the battery by internal resistance, है ना। कहां से आया था ये फॉर्मूला? जो टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस होता है V, वो होता है E माइनस I R। इतना फॉर्मूला तो आपको पता ही होगा। तो बताओ यहां से R का फॉर्मूला क्या आएगा? R का नहीं, सॉरी, I का फॉर्मूला क्या आएगा? I का फॉर्मूला आएगा, इसको इधर ले जाता हूं, इसको इधर ले जाऊं, so that will be E minus V divided by R, है ना। E में से कुछ सब्ट्रैक्ट हो रहा है, तो सोचो ये मैक्सिमम कब होगा, ये सबसे ज्यादा कब होगा? जब सब्ट्रैक्ट होने वाली चीज सबसे कम होगी। यानी कि करंट मैक्सिमम तब होगा जब इस V की वैल्यू होगी जीरो, है ना, तब E में से कुछ भी सब्ट्रैक्ट नहीं होगा, तो ये सबसे ज्यादा आएगा। तो जब V को यहां जीरो रखेंगे तो I की वैल्यू आएगी E by R। So that is the formula for maximum current, जो कि हो गया 12 by 0.4, and 12 by 0.4 is I max की वैल्यू आ गई 30 एम्पियर।
ठीक, पहला क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं। A battery of EMF, a battery of EMF 10 volt and internal resistance 3 ohm. ये भी internal resistance, terminal potential difference, EMF वाले टॉपिक से है। A battery of EMF 10 volt, battery का ईएमएफ है 10 वोल्ट और इंटरनल रेजिस्टेंस कितना दिया हुआ है 3 ohm, is connected to a resistor. If the current in the circuit, है ना, ये, ये हमारा डायग्राम है, ये बैटरी है, ये इसका इंटरनल रेजिस्टेंस है and this battery is connected to an external resistor. ठीक है, डायग्राम बना लो तो ज्यादा आसान हो जाता है करना, विजुअलाइज कर लो काम आसान हो जाता है। तो बैटरी का ईएमएफ है 10 वोल्ट, ये इसका इंटरनल रेजिस्टेंस है 3 ohm and it is connected to an external resistor and the current in the circuit, current in the circuit is what? Current in the circuit is 0.5 ampere. What is the resistance of the resistor? ये आर हमको निकालना है। ठीक, तो फॉर्मूला क्या होता था करंट का? भाई करंट का सिंपल फॉर्मूला है V by R, Ohm's law से। तो V कितना दिया हुआ है 10 by total resistance of the circuit is what? R plus 3, R plus 3। और यही I हमको क्या दिया हुआ है? यही I हमको दिया हुआ है 0.5। तो इसकी जगह हम डाल दें 0.5, इसको इससे हम काटेंगे तो ये आ जाएगा 20 R, R plus 3, ये 1 बचेगा ना, तो 0.5 को इससे काटेंगे, yes 20, so that will be R plus 3 equal to 20 और आर कितना आ जाएगा 20 माइनस 3 17 ओम। ठीक है, external resistance is 17 ohm. What is the terminal voltage of the battery when the circuit is closed? Terminal voltage मतलब कि इसके अक्रॉस, इसके अक्रॉस टर्मिनल वोल्टेज। तो टर्मिनल वोल्टेज के दो फॉर्मूले अपने पास, एक तो है E माइनस I R, है ना, E माइनस I R से ही हो जाता, देखो आर निकालने की जरूरत नहीं पड़ी, लेकिन आर अगर हमने निकाला है तो एक और फॉर्मूले से भी हम इसको कर सकते हैं। तो 10 minus I 0.5 into internal resistance, तो 10 में से 1.5 माइनस किया, so you will get 8.5 volt. So this question can be directly done without finding the value of external R in this way. But अगर एक्सटर्नल आर की मदद से करना चाहते हो तो उससे भी आ जाएगा। ये एक्सटर्नल आर की आपके पास वैल्यू आ गई कितनी, 17 ओम। तो और इसको इस तरीके से कर सकते हो कि यहां से लेकर यहां तक जो वी होगा, आपको पता है ना कि जो यहां से लेकर यहां तक वी है that is terminal potential difference, but क्योंकि यहां से लेकर यहां तक कुछ भी नहीं लगा हुआ तो यहां से लेकर यहां तक भी कुछ नहीं लगा हुआ, तो अगर इन दोनों पॉइंट्स के बीच में अगर पोटेंशियल डिफरेंस वी है तो इन दोनों पॉइंट्स के बीच में भी वही होगा। और ये V क्या होगा, ये V होगा I into R। तो I कितना है, I है 0.5 इंटू R कितना आया था अपना 17, तो यहां से भी you will get 8.5 volt. किसी भी तरीके से इसको कर सकते हो, ठीक। ये क्वेश्चन नंबर 2 है। अब क्वेश्चन नंबर 3 और 4 छोड़ दिए हैं मैंने because they are on combination of resistors, but वो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, जैसे 10th में आप करते थे, तो अगर आप चाहो तो आप उनको कर लो, बट कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टर्स हमारे syllabus में नहीं है इस साल, इसलिए मैंने वो क्वेश्चंस छोड़ दिए हैं। सीधा हम लोग करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर 5 है आपका, जो आपको टॉपिक कराया गया था variation of temperature, variation of resistance with temperature पे, है ना, जिसमें आपको याद होगा कि एक फॉर्मूला बताया था, अल्फा आता था R two minus R one by R one into T two minus T one. ठीक, नहीं पता तो आप पहले टॉपिक को रिवाइज करो, मैंने आपको बोला, नहीं तो आप सोचोगे कौन सा फॉर्मूला कहां से आया, हमें कैसे पता चले ये लगाना, तो वो सब तभी पता चलेगा अगर टॉपिक आता होगा, है ना। तो ये वाला फॉर्मूले पे बेस्ड है ये क्वेश्चंस जो भी variation of resistance with temperature के हैं। तो देखें जरा, at room temperature, room temperature पे यानी कि T1 हम रूम टेम्परेचर को ले लें जो कि 27 डिग्री सेंटीग्रेड है, resistance of heating element is 100 ohm, तो R1 is 100 ohm. तो यहां पे R1 है रेजिस्टेंस T1 temperature पे, R2 है रेजिस्टेंस T2 temperature पे, और ये तो R1 ही है, और अल्फा की वैल्यू ये होती है, this alpha is called temperature coefficient of resistance. इसकी वैल्यू से ये पता चलता है कि किसी भी मटेरियल का जो रेजिस्टेंस है वो टेम्परेचर के साथ किस तरीके से बढ़ रहा है या घट रहा है, ठीक। सो ये आ गया हमारे पास। अच्छा, what is the temperature of the element, what is the temperature of the element. अब ये T2 पूछ रहा है तो ये R में कुछ चेंज करेगा। If the resistance is found to be 117, if the resistance is found to be 117 ohm, given that the temperature coefficient of material of resistor is this. अब देखो अल्फा दिया हुआ है, जरा पुट करो यहां पे। सो, पहले इसको देखो, अल्फा तो अपने को दिया हुआ तो इसको हम इधर ले चलते हैं। तो यहां से हम इस फॉर्मूले को ऐसे लिख सकते हैं कि T2 minus T1, T2 minus T1 is what? R2 minus R1 divided by R1 into alpha. Values put करो, R2 is what?
R two is one one seven minus R one is hundred divided by R one which is hundred. बहुत इजी डेटा दिया हुआ है, और ये भी देखो 1.7 है ताकि उससे कट जाए, इंटू टेन की power minus four. So this will be what, एक सौ सत्रह माइनस सौ, सत्रह बाय सौ। अब इस सौ को भी हटा दो क्योंकि ये टेन की पावर माइनस फोर है, ये टेन की पावर टू है, तो टेन की पावर क्या बचेगा, माइनस टू, जिसको मैं ऊपर ले जाऊंगा तो वो टेन की पावर टू हो जाएगा, है ना। यहाँ टेन की पावर माइनस टू बचेगा, ऊपर ले गया टेन की पावर टू हो गया। यहाँ पे वन पॉइंट सेवन है, यानी कि वन पॉइंट सेवन को इससे काटा दस बचा और सौ ये है तो हजार ये हो गया, ठीक है, one thousand. This is T two minus T one, temperature का डिफरेंस, तो किसमें होगा, डिग्री सेंटीग्रेड में। और हमें टी टू निकालने को बोला है, तो बताओ टी टू क्या होगा, इस टी वन को उधर ले जाओ, so it will be thousand plus T one, so one thousand plus twenty seven degree centigrade, one zero two seven degree centigrade. यानी कि इसका जो रेजिस्टेंस है वो, वो एक सौ सत्रह ओम किस पे होगा, एक हजार सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड पे, ठीक है, समझ में आई बात। Okay, next, A negligibly small current is passed through a wire of length 15 meter. Length of the wire is 15 meter. एक वायर जिसकी लेंथ है 15 मीटर, उससे बहुत कम करंट पास किया जा रहा है। एक वायर यहां पे हम बना लेते हैं पतली सी, ये वायर है, ठीक है। इससे कितना करंट पास किया जा रहा है, इससे a negligibly small current pass किया जा रहा है through a wire of length 15 metre. So length of this wire is 15 metre and uniform cross section, cross sectional area इसका यूनिफॉर्म है और वो दिया हुआ है कितना, सिक्स इंटू टेन की power minus seven metre square and its resistance is measured to be 5 ohm. इसका रेजिस्टेंस कितना दिया हुआ है, इस पूरी वायर का रेजिस्टेंस है 5 ohm. What is the resistivity of the material? ओ तो बड़ा सिंपल है, टेंथ के बच्चे को करना है ये question. R equal to rho L by A होता है formula. So what is rho? Rho is R A divided by L, ठीक है। तो रो की वैल्यू आ गई, वैल्यूज पुट कर दो सारी की सारी। आर हमको दिया हुआ है 5, आर ए, ए दिया हुआ है six into टेन की power minus seven divided by L, L है फिफ्टीन, ठीक है, फाइव से ये कटा, थ्री बचा, थ्री से ये कटा, टू बचा, so answer is two into ten की power minus seven ohm metre. ठीक, ओम दिया हुआ है ना, क्या निकालना है, रेजिस्टिविटी, हाँ तो वो तो यहाँ पे मिसिंग है, this is ohm metre not ohm, ठीक है, उसको करेक्ट कर ले। सो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स। आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहता है जरा देखें। A silver wire has a resistance of, अच्छा अब फिर ये उसी पे आ गया है ना, variation of resistance with temperature पे। तो पहले अपना फॉर्मूला हम लिख लें। यहाँ पे हमारा फॉर्मूला था alpha equal to R two minus R one by R one into T two minus T one, ठीक है। A silver wire has a resistance of two point one ohm, R one ये, ये हो गया आर वन है ना, ये रेजिस्टेंस है इसका टू पॉइंट वन ओम, कितने टेम्परेचर पे, twenty seven point five degree centigrade पे, and resistance two point seven ohm, and resistance two point seven ohm कितने टेम्परेचर पे, हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पे, हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पे। अल्फा निकालने को बोला है तो यहाँ पे वैल्यूज पुट कर दो, you will get alpha. R two is what, two point seven, अच्छा ट्वेंटी टू पॉइंट वन से टू, अच्छा थोड़ा सा ही change, two point seven minus R one two point one upon R one two point one into T two hundred minus T one twenty seven point five, ठीक। सो ये अल्फा आप इसको सॉल्व कर लेना, you will get your alpha zero point zero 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 point zero zero three nine four alpha है ना, तो डिग्री सेंटीग्रेड इनवर्स। अब यहां पे देख लो, हमने केल्विन में चेंज नहीं करा टेम्परेचर को, तो आंसर हमारा अल्फा की, देखो अल्फा की यूनिट क्या है बताया था आपको, रेजिस्टेंस से रेजिस्टेंस की यूनिट कट जाएगी, तो जो भी आप टेम्परेचर की यूनिट रखोगे उसी में इनवर्स में अल्फा की यूनिट आ जाएगी। जैसे आपने केल्विन रखी इसकी, ये दोनों टेम्परेचर केल्विन में रखे तो you will get alpha in kelvin inverse. तो आपने चेंज नहीं किया, आपने डिग्री में रखे तो you got alpha in degree inverse. पीछे भी अगर हम देखें तो हमने टेम्परेचर को चेंज नहीं किया था क्योंकि वहां पे हमको अल्फा गिवन जो था वो डिग्री सेंटीग्रेड इनवर्स में था, तो टेम्परेचर को चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ी। अगर ये केल्विन इनवर्स में होता तो फिर हम इन दोनों टेम्परेचर्स को चेंज करते केल्विन में, ठीक। नेक्स्ट थ्री पॉइंट एट, ये भी लगभग उसी पे है, यस लगभग नहीं पूरा ही उसी पे।
A heating element using nichrome connected to a 230 volt supply draws an initial current of this, which settles after a few seconds to a steady value of 2.8 ampere. देखो क्या कह रहा है कि एक हीटिंग एलिमेंट, हीटिंग एलिमेंट मतलब कि जैसे हीटिंग एलिमेंट लगा रहता है गीजर में या हीटर में या आयरन में, तो उस हीटिंग एलिमेंट की बात हो रही है कि उसको 230 वोल्ट पे जब हमने कनेक्ट किया तो उसमें करंट फ्लो करा 3.2 एम्पियर, जो थोड़ी देर बाद घट के 2.8 एम्पियर हो गया। तो उसमें करंट घटा क्यों थोड़ी देर बाद? क्योंकि वो हीटिंग एलिमेंट है, उसका टेम्परेचर बहुत ज्यादा बढ़ेगा, टेम्परेचर बहुत ज्यादा बढ़ेगा तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा, रेजिस्टेंस बढ़ेगा तो करंट घटेगा, है ना। तो what is the steady temperature of the heating element if the room temperature is 27? तो वो कह रहा है कि जो हीटिंग एलिमेंट है उसका क्या टेम्परेचर हो गया है अगर रूम का टेम्परेचर जो है वो 27 है, यानी कि हमें क्या दिया हुआ है, सोचो, अल्फा भी दिया हुआ है, सोचो आर वन शुरू में कितना रेजिस्टेंस था, आर तो हमें दिया नहीं हुआ, लेकिन ओम्स लॉ लगाओ, आर क्या होता है, आर होता है V by I, सो ये आपको मिलेगा आर वन, है ना। फिर आप निकाल लो are to, are to हो गया V by आई, ये आपको मिलेगा are to. T one अपने को दिया हुआ है कि 27.0 डिग्री सेंटीग्रेड है और टी टू अपने को बोला है कि निकाल फेंको, निकाल के फेंक दो, ठीक है, निकालना है इसको। सो, बस खत्म हो गया ना question. T two minus T one, T two minus T one होता क्या है, T two minus T one होता है R two minus R one by R one into alpha. तो ये सारी वैल्यूज हैं अपने पास, आर वन ये रहा, are to ये रहा, यहां डाल दो, आर वन ये रहा, अल्फा की वैल्यू 1.70 इंटू टेन की पावर माइनस फोर, और टी टू आपको मिल जाएगा जब माइनस टी वन आप यहां लाके प्लस टी वन कर दोगे, ठीक है। तो finally that T two is, values डाल दूं मैं, T two minus T one, T one कितना था 27, ये भी डिग्री में है तो अपन अल्फा को चेंज नहीं करेंगे। R two, R two is two thirty by, जगह बनाओ थोड़ी सी रे, two thirty by two point eight minus R one, R one is two thirty by three point two upon R one, two thirty by three point two into Alpha, one point one point seven zero into ten की power minus four. So this will give us T two. ठीक है, समझ में आया? इसको सॉल्व करके this is eight sixty seven point three five degree centigrade. ठीक, ओके, <clears throat> सेव कर लें इसको। नेक्स्ट, अच्छा यहाँ पे आप लगाओगे किरचॉफ लॉ। ये क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि भैया determine the current in each branch of the network. यहाँ पे हर ब्रांच में, इसमें, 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 इसमें हमको क्या निकालना है? करंट निकालना है। और ये बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज है क्या? Ten by five is two, five by ten is one upon two, so this is not a balanced Wheatstone bridge, है ना। तो किरचॉफ लॉ से हम निकालेंगे करंट। मान लेते हैं यहाँ से करंट आया आई और उसमें से यहाँ चला गया आई वन, इस वाली ब्रांच में चला गया I one और इस वाली ब्रांच में चला गया आई टू। ठीक है, अब I one में से सपोज इस वाली ब्रांच में चला गया I three, तो बचा कितना? देखो I one यहां से आया है ना, I one यहां से आया और I one में से I three इधर चला गया, तो बचा I one minus I three जो जाएगा इधर। अब यहां पर देखो आई टू यहां से आ रहा है, I three यहां से आ रहा है, तो यहां से दोनों मिलके चले जाएंगे, यानी I two plus I three. हम्म, और इस वाली जंक्शन में, इस वाली जंक्शन में ये दोनों मिलके यहां चले जाएंगे, तो जब आप इन दोनों को ऐड करोगे तो I three से I three कटेगा और आपको क्या मिलेगा, I one plus I two. और I one plus I two ही तो आई है, है ना, I one plus I two ही आई है, क्योंकि ये आई ही तो दो I one और आई टू में ब्रेक हुआ था, तो I one plus I two यहां चला जाएगा, यानी कि आई, मतलब करंट डिस्ट्रीब्यूशन अपन ने सही कर ली बिल्कुल। ठीक है, अब आपको बताया था कि करंट की डायरेक्शन में आपको पॉजिटिव नेगेटिव साइन लगाने हैं ताकि हमको हायर लोअर पोटेंशियल का पता चल जाए। तो करंट इसमें ऐसे जा रहा है तो इस रजिस्टर में पॉजिटिव नेगेटिव साइन, इसमें ऐसे जा रहा है तो पॉजिटिव नेगेटिव, इसमें ऐसे जा रहा है तो पॉजिटिव नेगेटिव, इसमें ऐसे जा रहा है तो पॉजिटिव नेगेटिव, और इसमें ऐसे जा रहा है तो पॉजिटिव नेगेटिव। ठीक, अब आप कोई भी एक लूप लो और उस लूप को ट्रेवर्स करो। सबसे पहले हम लूप ले लेते हैं ए बी, इसका कुछ नाम नहीं दिया, इसका नाम हम रख लेते हैं डी, इसका नाम हम रख लेते हैं डी। तो सबसे पहले हम ये वाला लूप ले लेते हैं ए बी डी ए, इसको हम ऐसे फिर ऐसे फिर ऐसे ट्रेवर्स करने वाले हैं। ठीक है, तो loop A B D A और इक्वेशन बनाएंगे loop Loop A B D A से। Loop A B D A में चलना शुरू करो। किरचॉफ लॉ आते हैं तो आपसे क्वेश्चन सॉल्व हो पाएगा, नहीं तो आप सोचते रह जाओगे कि कहाँ पॉजिटिव लगाना कहाँ नेगेटिव लगाना है। तो किरचॉफ लॉ वाली पहले वीडियो देख लेना। अच्छा, इसमें भी पॉजिटिव नेगेटिव साइंस लगा लें एक बार। इसमें करंट जा रहा है हमारा ऐसे, तो ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, ठीक है। इस वाले लूप की भी अगर जरूरत पड़ेगी तो। So we have three variables, I one, I two and I three. I is not a variable क्योंकि I is the sum of I one and I two, है ना, तो उसको तो हम हैंडल कर लेंगे। हमें सॉल्व करना है I one, I to और I three के लिए। So we need three equations. पहली इक्वेशन हमको मिल जाएगी loop A B D A से, that will be, यहां से चलो minus ten I one, minus ten I one, फिर यहां पे पहुंचे तो minus five, positive to negative घटते हुए पोटेंशियल में जा रहे हैं, माइनस फाइव I three, और फिर यहां से यहां पहुंचे तो बढ़ते हुए पोटेंशियल में जा रहे हैं, plus five I two. Five common ले लो, बहुत ही सिंपल सा फंडा है। छींक रुक गई। अच्छा, फाइव कॉमन लिया, so this will be minus two I one, this will be minus I three and this will be I two and sum is total zero. Let this be your equation number one, ठीक है। अब हम ले लेते हैं इस वाले लूप को और इसको भी हम किसी डायरेक्शन में ट्रेवर्स करते हैं। चलिए ऐसे चलते हैं, ऐसे करके फिर ऐसे वापस आ जाएंगे, ठीक है। तो B C D B loop, loop, loop B C D B, loop B C D B, यहां से चलो बढ़ते से घटते हुए पोटेंशियल में, तो minus five I one minus I three, minus five I one minus I three. यहां पे आए नेगेटिव टू पॉजिटिव बढ़ रहा है पोटेंशियल, तो plus ten I two plus I three, plus ten I two plus I three, ठीक। फिर यहां पे आए तो बढ़ रहा है पोटेंशियल, तो plus five I three, plus five I three equal to zero. इसको सेकंड इक्वेशन नहीं लेते, इसको थोड़ा सा हम सॉल्व कर लेते हैं। तो इसको हम सॉल्व कर लें अगर पहले, सो, uh, क्या कॉमन आ जाएगा यहाँ पे टू, यहाँ अच्छा फाइव काट दो तो यहाँ पे कुछ नहीं बचेगा, इसको खोल दो, minus I one plus I three हो जाएगा, यहाँ टू बचेगा तो इसको भी खोल दो तो ये plus two I two plus two I three हो जाएगा और ये बचेगा प्लस I three. ठीक है, तो इसको थोड़ा सा और सॉल्व करें। I three, I three, I three, four I three, तो minus I one plus two I two plus four I three equal to zero. This is the second equation. ठीक, अब हम बनाएँगे तीसरी इक्वेशन। तीसरी इक्वेशन के लिए we need a third loop. क्या तीन इक्वेशंस की जरूरत है? Yes, there are three variables, I one, I two and I three. हाँ, तो तीसरी इक्वेशन के लिए हमको एक तीसरा लूप चाहिए। उसके लिए हम ये वाला लूप ले लेते हैं, नीचे वाला, ये वाला लूप है ना, और इसमें हम ऐसे ट्रेवर्स करते हैं, इस लूप को ऐसे चलते हैं, ऐसे चलते हैं, ऐसे एम बनाते हुए पूरा हम वापस आएँगे, है ना, ऐसे चलते हुए। चलो यहाँ से चलते हैं। सबसे पहले जगह कम पड़ गई रे। हम्म, सबसे पहले यहाँ पहुँचे हम minus five I two. Loop का नाम क्या है? लूप का नाम है, यहाँ पे इन पॉइंट्स का कुछ नाम दे लो, यहाँ पे इन पॉइंट्स का नाम दे लो, ई, ई तो नहीं है ना इसमें कहीं, नहीं, ई और F. So this loop is what? This loop is E A D C F E, E A D C F E, loop E A D C F E, loop E A D C F E, loop E A D C F E. तो सबसे पहले क्या आया था? सबसे पहले आया था minus five I two, minus five I two, minus five I two, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद हम यहाँ पहुँचे, सो फिर घटते हुए पोटेंशियल में जा रहे हैं तो minus ten I two plus I three, minus ten I two plus I three. फिर, फिर यहाँ पहुँचे तो बढ़ते हुए पोटेंशियल में जा रहे हैं तो प्लस टेन, और फिर यहाँ घटते हुए पोटेंशियल में जा रहे हैं तो minus ten, plus ten, plus ten और माइनस टेन आई, आई, लेकिन आई क्या है? I one plus I two, equal to zero, है ना। ये यहाँ पे मैं आया तो यहाँ पे करंट कितना है, आई, तो माइनस टेन आई, लेकिन I is the sum of I one and I two. I की टर्म्स में रखूँगा तो एक एक्स्ट्रा वेरिएबल हो जाएगा बिना वजह, वो मैं नहीं चाहता हूँ। सो आई की जगह रख दिया I one plus I two. अब इस इक्वेशन को भी हमने थोड़ा सा सॉल्व किया, फाइव कॉमन लिया तो minus I two, two I two, minus two I three plus two minus two I one minus two I two equal to zero. ठीक है, आई टू, आई टू, आई के नहीं I two, I two, I two, I two, minus five I two, minus five I two, ये दो तीन हो गए, ये बचे तो minus two I three minus two I one equal to, ये टू इधर चला गया तो ये हो गया माइनस टू, माइनस हटा दो, so you will get five I two plus two I three plus two I one equal to two. This is your equation number three. अब हमने इन तीन इक्वेशंस को सॉल्व करना है। अब बच्चों को दिक्कत आती है कि तीन इक्वेशंस को कैसे सॉल्व करना है, तो बड़ा सिंपल होता है वो, किसी भी एक इक्वेशन में से आप एक वेरिएबल की वैल्यू निकाल के दूसरी में डाल दोगे। जैसे आपने यहाँ से आई टू की वैल्यू निकाल ली, आई टू की वैल्यू निकाल ली, आई टू की वैल्यू ये इन दोनों को इधर ले जाऊँ, अगर मैं इन दोनों को इधर ले जाऊँ तो आई टू की वैल्यू क्या मिलेगी मेरे को, आई टू की वैल्यू मिलेगी two I one plus I three, है ना, two I one plus I three. I two की वैल्यू मिलेगी two I one plus I three. I two की जगह यहाँ पे आई टू की जगह आप डाल दो two I one plus I three, तो ये वाली इक्वेशन I one और I three में रह जाएगी, आई टू उड़ जाएगा। और इस वाली इक्वेशन में भी आपने आई टू की जगह डाल देना है two I one plus I three, तो ये इक्वेशन भी I one और I three में रह जाएगी। अब आपके पास दो इक्वेशंस हैं I one और I three में। जैसे आपने टेंथ में सॉल्व की थी linear equations in two variables, X और वाई में आपके पास दो इक्वेशंस थी, तो फिर आप उनको सब्सटीट्यूशन से, एलिमिनेशन से, जैसे मर्जी आप सॉल्व करो, और उसके बाद I one I three आपको मिल जाएगा उन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करके, और I one और I three की वैल्यू फिर यहां डाल दो तो आपको आई टू मिल जाएगा। ठीक है, आप इसको कंप्लीट करके सॉल्व करना। इक्वेशंस मैंने बना दी हैं और आंसर्स यहां पे लिखे हुए हैं कि I one जो है that should be this, I two ये और I three ये आना चाहिए, और आई क्या होगा, आई भी, क्योंकि हर ब्रांच में करंट पूछा है तो इस वाली ब्रांच में करंट क्या होगा, I one plus I two, four by seventeen plus six by seventeen यानी टेन बाई सेवनटीन। तो हर एक ब्रांच में करंट पूछा तो इसमें तो I one ही होगा, इसमें I three, इसमें आई टू, इसमें जो भी आपकी I one और I three की वैल्यूज आई हैं उनको सब्ट्रैक्ट करके वो करंट यहां होगा, और I two plus I three यहां होगा, और I one plus I two यहां होगा। ठीक, समझ में आ गया? ओके, आगे बढ़ें।
चार्जिंग ऑफ द सर्किट पे क्वेश्चन है। A storage battery of 8 volt and internal resistance, ये एक बैटरी है 8 वोल्ट की और इसका इंटरनल रेजिस्टेंस कितना दिया हुआ है, इसका इंटरनल रेजिस्टेंस दिया हुआ है 0.5 ohm, is being charged by 120 volt DC supply. अब इसको चार्ज करा जा रहा है 120 वोल्ट के डीसी सप्लाई पर, है ना, 120 वोल्ट के डीसी सप्लाई से इसको चार्ज किया जा रहा है using a resistor of fifteen point, 15.5 ohm के रजिस्टर को भी हमने लगाया है सेफ्टी के लिए सीरीज में। What is the terminal voltage of the battery during charging? Charging के टाइम पे बैटरी की टर्मिनल वोल्टेज क्या होगी? तो चार्जिंग के दौरान टर्मिनल वोल्टेज क्या होती है उसका फॉर्मूला हमने डिस्कस किया था और वो होता है E प्लस आई आर। हम्म, पर हमें सर्किट में करंट नहीं पता, हमें बैटरी का, इसको तो चार्ज कर रहे हैं ना, यही तो है ना बैटरी, तो इसका ईएमएफ तो अपने को पता है 8 है, इसका ईएमएफ तो अपने को पता है 8 है, इसका इंटरनल रेजिस्टेंस भी अपने को पता है कि 0.5 है, तो अपने को क्या नहीं पता, अपने को करंट नहीं पता। तो पहले तो आप इस सर्किट में निकालोगे करंट। इस सर्किट में करंट कैसा आएगा देखो, ये दोनों बैटरीज की जो पोलैरिटी है वो उल्टी है। भाई जब आप एक्सटर्नल बैटरी से किसी बैटरी को चार्ज करते हो तो आप रिवर्स पोलैरिटी में ही लगाते हो, ये मैंने समझाया था उस टॉपिक में, ठीक है। तो इनको ऐसे कनेक्ट करेंगे तो नेट वोल्टेज सर्किट में कितना हो जाएगा, देखो नेट वोल्टेज सर्किट में हो जाएगा 120 माइनस, जब बैटरीज इस तरीके से कनेक्टेड होती है कि दोनों के पॉजिटिव टर्मिनल्स आपस में जुड़े रहते हैं या दोनों के नेगेटिव टर्मिनल्स आपस में जुड़े रहते हैं तो नेट वोल्टेज होता है V one minus V two. So 120 minus 8 upon total resistance in the circuit is what, 15.5, 15.5 plus 0.5 यानी 16, तो 112 divided by 16, so that will be the current in the circuit. तो ये कितना आया, 6 एम्पियर है ना, 7 ampere. So current in the circuit is 7 ampere. तो what is the terminal voltage across this battery? It is E. E कितना है इसका? इसका E है 8. 8 प्लस आई, ओहो माइनस क्यों लिख दिया मैंने, सॉरी, प्लस रहता है ना, प्लस रहता है। माइनस तो डिस्चार्जिंग के दौरान होता है, तो चार्जिंग का है, तो चार्जिंग के दौरान इसमें क्या रहता है, प्लस रहता है। तो 8 प्लस आई, आई कितना आया 7 into R, internal resistance is 0.5, तो 8 प्लस 7 इंटू 0.5 इज 3.5, तो terminal voltage is 11.5 volt. Terminal voltage across the battery is 11.5 volt. ठीक, clear, okay. Next, the number density of free electrons, number density of free electron दी हुई है एक कॉपर कंडक्टर में, एस्टिमेटेड इन एग्जांपल 3.1। ओके, 3.1 से हमको कोई डेटा उठाना पड़ेगा क्या? Let us see. Number density is what? 8.5 into 10 की power plus 28 metre M minus 3। Number density is the number of electrons per unit volume. तो एक यूनिट वॉल्यूम में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? 8.5 इंटू 10 की power 28। How long does an electron take to drift from one end of a wire 3 metre long to its other end? Time निकालना है। एक एंड से दूसरे एंड तक जाने में 3 मीटर लंबी वायर में कितना टाइम लगेगा? The area of cross section is 2, area of cross section दिया हुआ है 2.0 इंटू 10 की पावर माइनस सिक्स मीटर स्क्वायर, और करंट दिया हुआ है, करंट दिया हुआ है 3 एम्पियर। एक और पार्ट था ना पिछले क्वेश्चन में, थ्योरेटिकल कुछ। What is the purpose of having a series resistor in the charging circuit? ये बोल रहा है कि ये वाला क्यों लिया हुआ है, this is just for the safety. अगर ये रेजिस्टर नहीं होगा तो current will exceed the safety limits, बहुत हाई करंट हो जाएगा जिसको संभाल पाना मुश्किल हो जाएगा, and that is very dangerous. ठीक है, तो आप इसके अंदर लिखोगे कि this is, this resistor is connected to, uh, prohibit the current from exceeding safety limits. ठीक है ना, समझ में आई बात? अच्छा, यहाँ पे वापस आ जाते हैं। And it is carrying a current of 3 ampere. Okay, तो हमें क्या निकालना है? हाउ लॉन्ग, टाइम निकालना है। टाइम कैसे निकलेगा? टाइम होता है distance upon speed. Speed of the electron is what? It is drift velocity VD. और आपको पता है करंट और ड्रिफ्ट वेलोसिटी में एक रिलेशन होता है I equal to A N E V D. So what is V D? V D is I by I by A N E.
क्या ये सब कुछ हमें पता है? ये सब कुछ हमें पता है। तो यहाँ से हमने ड्रिफ्ट वेलोसिटी निकाल ली। Drift velocity I I three by A, two into ten की power minus six, two into ten की power minus six into N, number density eight point five into ten की power twenty eight into eight point five into ten की पावर ट्वेंटी एट इंटू ई। ई की वैल्यू तो हम सब जानते हैं one point six into ten raise to power minus nineteen, one point six, one point six into ten की power minus nineteen. So this will give us drift velocity in metre per second. So I T is what? T is L three by three metre है ना length, by this drift velocity V D. ठीक है, इसको सॉल्व करके आपका टाइम सेकंड्स में आएगा, क्योंकि ये सब एसआई यूनिट में है तो टाइम भी एसआई यूनिट में आएगा। लेकिन आंसर 7.57 आवर्स है। आप चाहो तो आवर्स में दे दो, आप चाहो सेकंड्स में ही छोड़ दो। उसको आप 3600 से डिवाइड करा देना तो आपका आवर्स में वो आ जाएगा टाइम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15। बीच में वो सारे छोड़े हैं क्वेश्चन जो आपको नहीं करने। ठीक, 6 lead acid type of secondary cells each of EMF 2 volt and internal resistance this are joined in series. 6 cells जो हैं उनको सीरीज में ज्वाइन कर दिया, सबकी EMF 2 volt है और इंटरनल रेजिस्टेंस 0.015 ओम है। To provide a supply to a resistance of 8.5। ये 6 सेल्स है बच्चों, 1 2, है ना, ऐसे करते करते चलो 6 के 6 बना देते हैं, 3 4 5 6, ये 6 सेल आपने लगा दिए सीरीज में। ठीक है, सीरीज में लगाने के बाद आपने इनको एक एक्सटर्नल रेजिस्टर से कनेक्ट कर दिया पूरी कॉम्बिनेशन को, और हर एक सेल का जो ईएमएफ है वो 2 वोल्ट है और इंटरनल रेजिस्टेंस 0.015 ओम है और एक्सटर्नल रेजिस्टेंस 8.5 ओम है। What are the current drawn from the supply and its terminal voltage? यहां से इसमें करंट बहेगा ऐसा, तो वो करंट कितना होगा? तो वो करंट कितना होगा बच्चों? टोटल ईएमएफ बैटरी सारी सेल्स किसमें है? सीरीज में है, तो सबका ऐड हो जाएगा एन यानी के 6 बाय टोटल रेजिस्टेंस। एक तो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस प्लस इन सबके इंटरनल रेजिस्टेंसेस का सम, क्योंकि ये सीरीज में है। सो करंट कितना आ गया? करंट आ गया सर्किट में सिक्स ई, सिक्स इंटू टू, ऊपर आ गया 12 प्लस 8.5 plus 6 into इनका इंटरनल रेजिस्टेंस, 6 इंटू 0.015, 15 इंटू 6 90, है ना, और डेसिमल आएगा आपका, वो तो 6 था ना, 1 2 3, 3 के बाद, सो ये ठीक। इसको सॉल्व करके क्या निकालना है हमको, what are the current drawn from the supply and its terminal voltage. तो this is the current drawn from the supply जो अप्रोक्सीमेटली 1.4 एम्पियर के आसपास आपका आंसर आ जाएगा, ठीक। अच्छा, what are the, what is the terminal voltage, तो टर्मिनल वोल्टेज का फॉर्मूला लगा लो। टर्मिनल वोल्टेज क्या होता है, E माइनस आई आर, E मतलब वही टोटल कितना आया था 12 minus I 1.4 into total internal resistance 0.090. So this will be the terminal voltage approximately 11.9 volt. ठीक। Next, a secondary cell after long use has an EMF of 1.9 volt and a large internal resistance of this. What is the maximum current that can be drawn? तो I max का फॉर्मूला जो पहले क्वेश्चन में हमने लगाया था वो इसके बी पार्ट के लिए लगा लो। I max का फॉर्मूला क्या लगाया था, E by R। I max का फ-, तेरी I max का फॉर्मूला लगाया था E by R। तो E is what? E is 1.9 by R is, R कितना दिया हुआ है, इंटरनल रेजिस्टेंस 380, ठीक। So this will be 0.005 ampere, 0.005 ampere, ठीक। अच्छा, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन। आगे थ्योरेटिकल पार्ट है, what maximum current can be drawn, वो तो हो गया। Could the cell drive the starting motor of a car? नहीं, starting motor of a car, ये
सॉरी, सामान गिर गया।
हाँ, तो ये क्या कह रहा है, could the cell drive the starting motor of a car? नहीं, कार की मोटर को स्टार्ट करने के लिए बेटा हमें बहुत हाई करंट चाहिए होता है for, uh, just few seconds, but बहुत हाई चाहिए होता है। इतने कम करंट से कार की मोटर को स्टार्ट नहीं किया जा सकता, तो इसका आंसर है नो, वो आप मेंशन कर लेना, ठीक। Next question, two wires of equal length, one of aluminium and other of copper. तो दो वायर्स हैं, दोनों की जो लेंथ है वो बराबर है, जिसको हम मान लेते हैं एल है। Length of copper wire is length of equal to the length of aluminium wire, ठीक है ना। दो वायर्स हैं कॉपर की और एल्यूमिनियम की बराबर लेंथ की। Which of the two.
अच्छा, हैव द सेम रेजिस्टेंस, तो आर भी उनका resistance of copper wire is equal to resistance of aluminium wire, और उसको हम ले लेते हैं आर के बराबर। रेजिस्टेंस भी सेम है, लेंथ भी सेम है, रेजिस्टेंस भी सेम है। Which of the two wires is lighter, तो उसमें कह रहा है कि कौन सी वायर जो है वो हल्की है। अब ये कैसे पता चले, देखो आर होता है रो रो एल बाय ए, है ना, आर होता है रो एल बाय ए, तो आर दोनों का सेम है और एल दोनों का सेम है, है ना। दोनों का आर अगर मैंने सेम रखा तो मैं रखूंगा rho copper into length of copper by area of cross section of the copper wire equal to rho of aluminium into length of aluminium wire by area of cross section of the aluminium wire. अब यहां से क्या क्या कटा देखो, दोनों का लेंथ सेम है तो ये कैंसिल हो गया। अब देखो which of the following is lighter, lighter मतलब जिसका मास कम होगा, है ना, तो mass of the, mass of the copper wire is what, volume into density. Mass is what, volume into density. Volume होती है एरिया इंटू लेंथ, है ना, वॉल्यूम कितनी होती है, area into length into density. Density को हम रो से डिनोट नहीं करेंगे, डी से डिनोट कर लेते हैं, क्योंकि रो से तो हम रेजिस्टिविटी को डिनोट कर रहे हैं। तो mass of the copper wire is area of cross section of the copper wire, length of the copper wire और density of the copper wire divided by mass of the aluminium wire अगर मैं कर दूं, divided by mass of the aluminium wire अगर मैं कर दूं, तो area of aluminium wire into length of the aluminium wire into density of aluminium. अब इसमें से हमको ये गिवन है कि लेंथ तो बराबर है, तो लेंथ से लेंथ कट गई, ठीक। एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन की रेशियो अपने को नहीं दी हुई, अपने को लेकिन रो की रेशियो दी हुई है। यहां से आप देखो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन की रेशियो हमें मिलेगी ना, area of copper by area of aluminium, इसको इधर ले जाओ, इसको इधर ले जाओ और रो को इधर ले आओ, तो ये होगा rho of copper by rho of aluminium is equal to area of cross section of copper by area of cross section of aluminium. तो area of cross section of copper by area of cross section of aluminium is just the ratio of rho of copper by rho of aluminium. तो this is rho of copper by rho of aluminium into D of copper by D of aluminium. तो मासेस की सिंपली ये रेशियो है और ये वैल्यूज हमको दी हुई हैं। रो ऑफ कॉपर Resistivity of copper is one point one point seven two into ten की power minus eight into density of copper. Relative density दी हुई है ना, रिलेटिव डेंसिटी क्या होती है? रिलेटिव डेंसिटी किसी भी मटेरियल की क्या होती है? Density of the material by density of water, that is the relative density R D. Density of water ऐसा यूनिट्स में होती है 1000, तो density of material is what? R D into thousand, है ना। तो ये इंटू थाउजेंड हमें करना पड़ेगा रिलेटिव डेंसिटी में, लेकिन थाउजेंड थाउजेंड ऊपर भी रहेगा नीचे भी रहेगा तो कट जाएगा, तो हम डेंसिटी की जगह सिर्फ रिलेटिव डेंसिटी डाल सकते हैं। कॉपर के लिए हमने यहाँ पे डाल दी 8.9 और एल्यूमिनियम के लिए डाल दी हमने 2.7। पहले एल्यूमिनियम का रो डाल दे 2.63, 2.63 इंटू टेन की पावर माइनस एट इंटू 2.7, तो this comes out to be around 2.2, यानी कि which one is lighter, mass of copper, mass of copper wire by mass of aluminium wire 2.2 आया, यानी कि mass of the copper wire, mass of the copper wire is 2.2 times the mass of aluminium wire, यानी कौन सी वायर भारी हुई, हल्की कौन सी हुई एल्यूमिनियम, भारी कौन सी हुई कॉपर की, ठीक। Which of the two wires is lighter, hence explain why aluminium wires are preferred for overhead power cables. ऊपर से जो हमारे सर के तारें जा रही हैं उसके लिए एल्यूमिनियम वायर इसीलिए प्रेफर करी जाती है क्योंकि सेम लेंथ की कॉपर वायर भारी होती है और एल्यूमिनियम वायर हल्की होती है, तो हल्की होने की वजह से उसका वेट कम रहेगा और उसके गिरने का खतरा भी कम रहेगा, उसको सपोर्ट करना ईजी होगा हाइट्स पे, ठीक है। नेक्स्ट, ये कुछ थ्योरेटिकल क्वेश्चंस हैं, पढ़ते हैं इसको। A steady current flows in a metallic wire of non-uniform cross section. एक नॉन यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन की वायर है, कहीं से मोटी कहीं से पतली, सपोज ऐसी वायर है, जरूरी नहीं है ऐसी हो बट मान लेते हैं, ठीक। Which of these quantities is constant along the conductor? अब भाई वो तो खुद ही कह रहा है कि स्टेडी करंट फ्लो कर रहा है, इसमें से स्टेडी करंट फ्लो कर रहा है और फिर खुद ही पूछ रहा है कि करंट कांस्टेंट रहेगा कि नहीं रहेगा। ऑब्वियसली अगर स्टेडी करंट है तो कांस्टेंट रहेगा, लेकिन करंट डेंसिटी कांस्टेंट रहेगी कि नहीं रहेगी? करंट डेंसिटी क्या होती है? जे, है ना। तो करंट डेंसिटी कैसे कांस्टेंट रहेगी बेटा? करंट डेंसिटी होती है आई बाय ए, है ना, करंट पर यूनिट एरिया। अब आई कांस्टेंट है लेकिन एरिया कांस्टेंट नहीं है, तो जे क्या होगा? चेंज होगा। So current density is not constant. कोई भी क्वांटिटी जो इलेक्ट्रिक फील्ड पे डिपेंड करती है वो कांस्टेंट नहीं होगी। आप जानते हो आई क्या होता है? A N E V D. अब यहां पे वी डी के बारे में पूछ रहा है, तो वी डी क्या होगा? वी डी होगा यहां से वीडी का फॉर्मूला आएगा I divided by A N E. तो क्या वीडी कांस्टेंट होगा? बिल्कुल भी कांस्टेंट नहीं होगा, क्योंकि वीडी डिपेंड करता है एरिया पे, है ना। और अगर वीडी कांस्टेंट नहीं है तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी कांस्टेंट नहीं होगी, क्योंकि वीडी का एक और फॉर्मूला है इलेक्ट्रिक फील्ड की टर्म्स में, E E by M into tau. तो ई जो है वो वीडी की टर्म्स में आएगा, और वीडी डिपेंड करता है ए पे, तो ई भी डिपेंड करेगा ए पे, तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी बदलेगी, इलेक्ट्रिक फील्ड भी बदलेगी, ड्रिफ्ट स्पीड भी बदलेगी, इलेक्ट्रिक फील्ड भी बदलेगी, करंट डेंसिटी भी बदलेगी, और सिर्फ क्या कांस्टेंट रहेगा? करंट कांस्टेंट रहेगा। ठीक है। Is Ohm's law universally applicable for all conducting elements? No, हमने डिस्कस करा है ये पॉइंट, हमने लिमिटेशंस ऑफ ओम्स लॉ में पढ़ा है कि ओम्स लॉ जो है वो एप्लीकेबल नहीं है सब पे। किस किस पे एप्लीकेबल नहीं है? सेमीकंडक्टर डायोड, पीएन जंक्शन के बारे में आपको बताया था, सेमीकंडक्टर डायोड, ठीक है, वैक्यूम डायोड्स पे एप्लीकेबल नहीं है। हम डिटेल में नहीं जाएंगे कि ये होते क्या हैं, हमको सिर्फ नाम पूछे हैं कि किस किस पे ओम्स लॉ एप्लीकेबल नहीं है। किसी भी इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन पे, केमिस्ट्री में आप पढ़ते हो ना, किसी भी इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन पे ओम्स लॉ एप्लीकेबल नहीं होता। C, a low voltage supply from which one needs high current must have very low internal resistance. Why? तो मैक्सिमम करंट का फॉर्मूला क्या है? किसी भी सप्लाई से E बाय आर, किसी भी सप्लाई से मैक्सिमम करंट का फॉर्मूला है E बाय आर। तो वो क्या कह रहा है कि अगर हमें हाई करंट चाहिए हो, अगर हमें हाई करंट चाहिए हो तो लो रेजिस्टेंस, इंटरनल रेजिस्टेंस लो होना चाहिए। Obviously for high values of I, R must be very low ना, क्योंकि ये इसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। आर मस्ट को जोड़ के मैं रस्ट लिखने वाला था, R must be high, very high. और last is a high tension supply of 6 kilo volt से, मतलब वो कह रहा है मान लो एक बहुत हाई टेंशन सप्लाई है 6 किलो वोल्ट की, must have a very large internal resistance, why. अब देखो अगर ई बहुत ज्यादा है, है ना, हाई टेंशन बैटरी है, बहुत ज्यादा उसका ईएमएफ है, जैसे ई बहुत ज्यादा है तो आर अगर कम है तो आई बहुत ज्यादा हो जाएगा, सेफ्टी लिमिट से एक्सीड हो जाएगा, है ना। तो वो, वो बड़ा डेंजरस है, शॉर्ट सर्किट के टाइम पे इतनी भयंकर आग लग जाएगी, बहुत ज्यादा करंट आ जाएगा सर्किट में। तो अगर ई हाई, आई, ई हाई है तो आर भी हाई होना चाहिए, to keep, to keep current, to keep I within safety limits, within safety limits. ठीक, <clears throat> नेक्स्ट, ये आखिरी क्वेश्चन है। इसके बाद वाले क्वेश्चन जो है वो पोटेंशियोमीटर पे बेस्ड हैं और पोटेंशियोमीटर अपने syllabus में नहीं है। Choose the correct alternative. Alloys of metals usually have greater और लेस, यहीं पे मार्क कर लेते हैं, ये सब हम लोग थ्योरी में पढ़ चुके हैं। Alloys of metals usually have greater और less resistivity than their constituent metals. Alloys की जो रेजिस्टिविटी है वो ज्यादा होती है कॉन्स्टिट्यूएंट मेटल से। Alloys usually have much dash temperature coefficients of resistance. Alloys का जो टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस है वो लोअर होता है प्योर मेटल से। एलॉयज का टेम्परेचर के साथ रेजिस्टेंस धीरे बढ़ता है। The resistivity of the alloy manganese is nearly independent of, nearly independent of और या increases rapidly with increase in temperature. Obviously अगर इनका अल्फा लो है तो resistivity is nearly independent of increase in temperature, temperature के साथ रेजिस्टिविटी नहीं बदलेगी। Resistivity of a typical insulator is greater than that of a metal by a factor of the order of. Insulator की रेजिस्टिविटी मेटल की रेजिस्टिविटी से 10 की कितनी पावर की वैल्यू से ज्यादा होती है, एंड द आंसर इज 10 की पावर 22। अगर आप देखेंगे तो किसी भी टिपिकल मेटल की रेजिस्टिविटी का जो ऑर्डर रहता है वो 10 की पावर माइनस एट ओम मीटर रहता है, और अगर नॉन मेटल का इंसुलेटर का देखेंगे तो 10 की पावर 14 ओम मीटर रहता है। अगर आप इनमें डिफरेंस देखो, माइनस एट से प्लस फोर्टीन तक जाओ तो 10 की पावर 22 का डिफरेंस आएगा मेटल और नॉन मेटल यानी कंडक्टर और इंसुलेटर की रेजिस्टिविटी में। ठीक, तो ये थी exercise chapter 3 की, pdf डाउनलोड कर लेना। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ऑल द वेरी बेस्ट।